ACN Bharat के Face Of The Week कार्यक्रम में आज हमारे साथ खास शख्सियत हैं, जिनके बारे में कहा जा सकता है कि जिन्होंने अर्जुन की तरह अपने लक्ष्य को संधान भी किया है और एकलव्य की तरह संसाधनों के अभाव में भी खुद को सर्वश्रेष्ठ साबित भी किया है। हमारे साथ हैं 2001 बैच के Madhya Pradesh कैडर के आईएएस अफसर, मार्कफेड के मैनेजिंग डायरेक्टर पी.नरहरि जी। नरहरि जी, आपका स्वागत है।
Thank you Chaturvedi ji, thank you so much.
मार्कफेड की महत्वपूर्ण भूमिका है जहाँ तक किसानों की बात आती है, जब भी फसल कटती है उपार्जन होता है, किस तरह उपार्जन का कार्य अभी चल रहा है आपके नेतृत्व में?
अभी वर्तमान में माननीय मुख्यमंत्री जी ने और राज्य शासन ने एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी है कि इस वर्ष मार्कफेड जो है चना, मसूर और सरसों का पूरा प्रदेश का उपार्जन अकेला मार्कफेड कर रहा है। इससे पहले मार्कफेड और नागरिक आपूर्ति निगम मिलके ये काम हम लोग करते थे, जिले अलग-अलग बटे हुए थे, पर पहली बार मार्कफेड पूरा प्रदेश का चना, मसूर, सरसों का उपार्जन कर रहा है। इसके अलावा गेहूं उपार्जन नान नागरिक आपूर्ति निगम के साथ में मिलकर हम वर्तमान में यह कार्य संपादित कर रहे हैं। अभी हाल ही में हमने धान उपार्जन का भी काम बड़े मुस्तैदी के साथ किया, उसमें भी नागरिक आपूर्ति निगम के साथ में मिलकर ऐतिहासिक उपार्जन लगभग साढ़े सैंतीस लाख मीट्रिक टन का धान उपार्जन किया। और अभी गेहूं उपार्जन भी जो है राज्य शासन ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है, लगभग 130 लाख मीट्रिक टन का उपार्जन हम करने वाले हैं।
सर, जब भी उपार्जन की बातें आती हैं तब निश्चित तौर से चर्चाएँ होती हैं कि कभी किसानों का रजिस्ट्रेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है, कभी खरीदी के लिए लाइन लग रही है। हालांकि आपको जाना जाता है कि आप सोशल मीडिया के भी मास्टर हैं, किस तरह अब ये प्रक्रिया चल रही है जहां विवाद सामने नहीं आ पा रहे हैं और प्रक्रिया भी चली चल रही है?
देखिए, इसमें कालांतर में कालांतर में पूरा उपार्जन का जो काम है बहुत ही बहुत ही मतलब टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए, आईटी का उपयोग करते हुए इसको बहुत ही सिंपल कर दिया गया है। यद्यपि जैसे आपने कहा है कि पहले के समय में किसानों को अपना उपज लाने के लिए लंबे लाइन लगाने पड़ते थे और उनको पता नहीं होता था कि कब कब वो अपना उपज लेके खरीदी केंद्र पे पहुंच जाए। अब एसएमएस का ज़माना आ गया है, एसएमएस के माध्यम से किसानों को बता बताया जाता है कि आपको किस दिन, कब और किस मतलब किस टाइम, एग्जैक्ट टाइम आपको आना है अपना उपज देने के लिए। इसके अलावा जो है कालांतर में चाहे वो नागरिक आपूर्ति निगम हो, मार्कफेड हो, food department, cooperatives department, agriculture department ने मिलकर ये पूरी व्यवस्थाएं जो की है, जो एनआईसी के माध्यम से जो व्यवस्थाएं की हैं, इसके अंतर्गत आज हमारे पास जैसे इस सीज़न में अगर हमको 130 लाख मीट्रिक टन का गेहूं उपार्जन करना है, लगभग 20 लाख मीट्रिक टन का चना, मसूर, सरसों का उपार्जन करना है, हम इस लेवल पर टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए हमने मैपिंग कर लिया है कि किस खरीदी केंद्र पे कितने किसानों को हम बुलाएंगे और खरीदी केंद्रों के बीच में दूरी कितनी रहेगी। इस हद तक जो है टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए हमने इस पूरी व्यवस्था को कंप्यूटराइज किया है। और फिर खरीदी, जिस दिन खरीदी होती है, अगर 100 क्विंटल गेहूं आया है तो 100 क्विंटल किस जिले में, किस केंद्र से, कहां से, किन किसानों से वो प्राप्त किया गया है, यहाँ तक पूरी जानकारी एकत्रित हो रहा है। और ये पूरा टेक्नोलॉजी का उपयोग का मैं महत्व मानता हूँ। और शासन ने जो है ये जो जिम्मेदारियाँ हम लोगों को सौंपे हैं, इसको जो है भली भांति इस व्यवस्था के माध्यम से करने का हम प्रयास कर रहे हैं।
सर, अगर देखें तो पिछले एक साल में जब से कोरोना काल चल रहा है तब से कहीं ना कहीं व्यवस्थाएं प्रभावित हो रही हैं। खरीदी की व्यवस्था एक बहुत बड़ी व्यवस्था है, किसानों से का प्रदेश है ये। कोरोना काल में किस तरह अतिरिक्त प्रयास करने पड़ रहे हैं?
नहीं, निश्चित ही देखिए, कोरोना काल में हम जैसे हम यहाँ मार्कफेड में दो महत्वपूर्ण काम करते हैं, एक उपार्जन का काम करते हैं और दूसरा हम फर्टिलाइज़र व्यवस्था पूरे प्रदेश भर के लिए व्यवस्था करते हैं। इस दौरान उपार्जन का हम देखें तो माननीय मुख्यमंत्री जी बार बार इस बात को दोहराते हैं कि किसान को किसी भी स्वरूप में उनको तकलीफ नहीं होना है। किसानों के लिए जो व्यवस्था बनाया जाता है उसमें सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में, मास्क युक्त व्यवस्था के साथ में, और किसान जो है जैसे धूप में आके उनको खड़ा नहीं होना है, लंबे समय इंतज़ार नहीं करना है, तो तमाम कोविड प्रोटोकॉल्स फॉलो करने के लिए बहुत सारा आईईसी मटेरियल का उपयोग किया गया है। किसानों को बताने के लिए कि कैसे आपको अपना उपज लेके आना है, कैसे सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है, कौन-कौन से उपाय आपको करना है जिससे आप अपने आप को कोविड से, कोरोना से आप बचाव किया जा सकता है, और वो व्यवस्थाएं वास्तविकता में खरीदी केंद्रों पर हो भी रहे हैं, ये महत्वपूर्ण बात है। तो इस तरह से हमें निश्चित ही कोरोना को दृष्टिगत रखते हुए बेहतर और ज़्यादा व्यवस्थाएं करने की ज़रूरत पड़ी है।
एक सर, जब खरीदी की बात होती है तो उसके साथ एक भुगतान की बात भी निश्चित तौर से जुड़ी रहती है, पूरक है। और सरकार ने इस बार भुगतान को लेकर भी काफ़ी सख्ती बरती है कि भुगतान में कोई समस्या ना हो, किसानों को समय पर भुगतान हो। मुख्यमंत्री ने तो यहाँ तक कहा है कि भुगतान अगर समय पर नहीं होता है तो वो अपराध की श्रेणी में है। ये व्यवस्था किस तरह से दुरुस्त है?
दे, देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो संवेदनशीलता इस बाबत दिखाया है, आज मार्कफेड में मैं आपको बता दूं कि वर्ष 2018-19 मतलब 4 साल के उपार्जन का एक भी किसान का भुगतान पेंडिंग नहीं है। और ख़ास तौर पर अभी जो पिछले वर्ष हमने गेहूं उपार्जन किया, धान उपार्जन किया, चना, मसूर, सरसों का जो उपार्जन किया है, इसका एक पैसा भी जो है अभी किसानों को देना भुगतान योग्य राशि शेष नहीं है। तो हम लोगों ने व्यवस्था को ऐसे जो उनके निर्देशों को अमली जामा पहनाने की दृष्टि से हमने पूरा प्रक्षालन किया है हमारे व्यवस्था को कि कहाँ हम लोग जो है चूक हो रही है, कहाँ हमें जो है व्यवस्था में ऐसे तब्दीलियाँ करना चाहिए जिससे कि किसानों का उपज का जो है मूल्य तुरंत उन्हें मिल जाए। तो अब मैं मानता हूँ कि बहुत अच्छा एक परफेक्ट सिस्टम की ओर हम लोग अग्रसर हैं।
एक सर, जब खरीदी होती है, भुगतान की बात हो जाती है, लेकिन खरीदी के बाद भंडारण भी एक बहुत बड़ी चुनौती रहता है।
जी जी।
भंडारण को लेकर हमेशा माना जाता है कि Madhya Pradesh में वेयर हाउसेस की संख्या पर्याप्त नहीं है। किस तरह ये व्यवस्था किस तरह चाक चौबंद हो रही है?
नहीं, इस इस बाबत भी जो है मैं आपको बताना चाहूँगा और आप आपके माध्यम से दर्शकों को भी आश्वस्त करना चाहूँगा कि Madhya Pradesh ware housing logistic corporation जो इस पूरी व्यवस्था के लिए नोडल है, इतना अच्छा व्यवस्था, मतलब जैसे मैंने बताया कि 130 लाख मीट्रिक टन हमें गेहूं उपार्जन करना है, लगभग 20 लाख मीट्रिक टन चना ऊपर सरसों मसूर का उपार्जन करना है, लगभग 150 लाख मीट्रिक टन का शासकीय अशासकीय जॉइंट वेंचर में और जितने भी जैसे केंद्र केंद्र शासन के जो सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन है, इस तरह के जितने भी भंडारण केंद्र, भंडारण क्षेत्र उपलब्ध है, उन सबको जो है मैपिंग कर लिया गया है और व्यवस्था जो है पर्याप्त है इस बार के उपार्जन के लिए।
सर, जब मार्कफेड की बात होती है तो फर्टिलाइज़र एक प्रमुख उत्पाद है जो किसानों को जिसकी ज़रूरत हमेशा पड़ती है, और जब भी फर्टिलाइज़र की बात होती है तो निश्चित तौर से जो अतीत के जो दृश्य सामने आते हैं वो कहीं ना कहीं बड़ी लंबी लंबी लाइनें, फिर इस तरह की स्टोरेज भी सामने की फर्टिलाइज़र ब्लैकिंग ब्लैक में बेचा जा रहा है और किसानों को नहीं मिल रहा है। इस व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए क्या मार्कफेड ने कदम उठाए?
देखिए, अच्छा, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। पहले हम सुनते थे कि फर्टिलाइज़र का जो है पर्याप्त व्यवस्था मार्कफेड के डबल लॉक्स में हो या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी के सिंगल लॉक्स में हो, इनके माध्यम से जो किसानों तक पहुंचता है वहाँ पे पर्याप्त उपलब्धता नहीं है। अब हमने जो है एक हमारा फर्टिलाइज़र व्यवस्था के लिए IFMS software है, हमने उसको डेवलप किया है और उसके माध्यम से हम जिन सप्लाई संस्थाओं से फर्टिलाइज़र लेते हैं वहाँ से लेकर वहाँ से लेकर डबल लॉक, हमारे डबल लॉक, फिर सिंगल लॉक, फिर किसान तक पहुँचने का व्यवस्था, फिर वापस जो है जब सोसाइटी स्तर पर फर्टिलाइज़र समाप्त होता है, समाप्त होने वाला है, वो अपना इंडेंट लगाएं सॉफ्टवेयर के माध्यम से और फिर वो हमारे स्तर तक पहुंच जाएगा और हम जो है फर्टिलाइज़र सप्लाई एजेंसीज को जो है निर्देशित करेंगे कि कहाँ पे अपना रेक पहुंचाना है। ये जो मतलब मतलब बोथ वेज जो सिस्टम है, सप्लायर से लेके सोसाइटी तक, सोसाइटी से लेके वापस सप्लायर तक का जो पूरा व्यवस्था है हमने कंप्यूटरीकृत किया है और इसका इसका फ़ायदा इतना अच्छा से हमको हो रहा है कि अब हमारे पास जो है लाइव में किस सोसाइटी में कितना फर्टिलाइज़र बचा है, यूरिया कितना बचा है, डीएपी कितना बचा है, बारह बत्तीस सोलह कितना बचा है, ये हर चीज़ का हमारे पास जानकारी आ जाता है। फिर उस हिसाब से कितने दिन में हमको वापस सप्लाई करना है, यहाँ तक का जो है हमने बहुत ही इंट्रिकेसीज जिसको बोलते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों का जो है हमने समाधान करके उस व्यवस्था को आईएफएमएस सॉफ्टवेयर के माध्यम से दुरुस्त कर दिया है। अब वो समस्याएं नहीं आएंगे।
मतलब पूरा फुल प्रूफ व्यवस्था हो गई है, ट्रांसपेरेंट व्यवस्था हो गई है।
बिल्कुल जी जी बिल्कुल।
मार्कफेड का किसानों से बहुत ही गहरा नाता है। ये भी कहा जा रहा था बीच में कि मार्कफेड एक ऐसी व्यवस्था डेवलप कर रहा है जिसमें कि किसानों को बेहतर उनका उपज का मूल्य मिल सके, उसके लिए वो वहाँ पे बैठ के ऑनलाइन अपना ट्रांजैक्शन कर लेंगे और बेहतर उन्हें जहाँ फ़ायदा होगा वहाँ वो बेच सकेंगे। इस दिशा में क्या मार्कफेड कुछ कर रहा है, कुछ हुआ है क्या?
डेफिनेटली इससे पहले मुझसे पहले जो ऑफिसर्स इस पोस्ट पे थे उन्होंने बहुत अच्छे प्रयास किया। एग्री व्यापार का एक सेक्शन मार्कफेड में ही खोला था और उसका एक शुरुआत की थी। अब हम उसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाकर, जैसे आप सभी हम, हम देख रहे हैं कि ई ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स जो है बहुत प्रचलनशील होते जा रहे हैं। अगर हमको कपड़े खरीदना है, पुस्तकें खरीदना है, यूटेंसिल्स खरीदना है, फ्रिज, रेफ्रिजरेटर, कुछ भी इस तरह की चीज़ें खरीदना है, आप ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे चले जाइए, अपना पसंदीदा आइटम सेलेक्ट करिए और आप उसको खरीद सकते हैं। अभी पिछले साल भारत सरकार ने जो कृषि से संबंधित कानून लाए हैं, उसके बाद जो हम तब्दीली देखने को हमको मिल रहा है और आगे आने वाले पाँच साल में आप देखेंगे कि किसान का जो उपज है, किसान का उपज भी जो है सबसे ज़्यादा उस, उसका जो बेस्ट उपज है वो राज वितिन मतलब राज्य राज्य के अंदर या पूरे भारतवर्ष में कहीं पर भी या इंटरनेशनली जो है इसको कोई भी खरीद सकता है। इस तरह के प्लेटफॉर्म्स जो है डेवलप हो रहे हैं और आने वाले पाँच साल में मैं मानूंगा कि कृषि उपज का सबसे बड़ा ई कॉमर्स नेटवर्क डेवलप होगा। उसी को जो है हम अमली जामा पहनाते हुए Madhya Pradesh शासन के लिए जो हमारे कृषि संबंधित जितने भी संस्थाएं हैं उनके लिए हम एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म तैयार कर रहे हैं जो एग्री बाजार का पूरा काम करेगा। हमारे कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, मार्केटिंग सोसाइटीज़ हो या फिर एमपी एग्रो हो, मंडी बोर्ड हो, आ, आ, हमारे पशु पशुपालन विभाग से संबंधित या फिर मत्स्य पालन विभाग से संबंधित जितने भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ या जितने भी किसान हैं वो सब अपना उपज कहीं पर भी जो है देश में या विदेश में अपना उपज बेच सकते हैं। ऐसा कुछ प्लेटफॉर्म हम लोग डेवलप कर रहे हैं।
सर, ये किसानों को सौगात इसकी कब तक उम्मीद कर सकते?
मुझे लगता है कि इसमें लगभग छः महीने लग जाएंगे, छः महीने लग जाएंगे और फिर हम इसको लॉन्च करेंगे।
अगला जो रबी का सीजन है, मतलब जो
हाँ बिल्कुल बिल्कुल कर कर पाएंगे।
ये तो सर मार्कफेड की बात हो गई है। आपका खुद का जो व्यक्तित्व है वो भी बड़ा प्रेरणादायी व्यक्तित्व है। अगर शुरुआत करें उसकी तो 1 मार्च 1975 को बसंत नगर में आपका जन्म हुआ गांव में, और उसके बाद 2001 बैच के आईएएस ऑफिसर में सिलेक्ट होने तक का सफ़र आप किस तरह का देखते हैं?
देखिए, मैं एक एक गांव के एक पृष्ठभूमि से निकल कर आया हूँ और मेरे पापा जो है टेलरिंग का काम करते थे गांव में, और वहाँ लोकल जो स्कूल उपलब्ध था उस स्कूल में पढ़ाई करके फिर मैंने गवर्नमेंट इंटरमीडिएट कॉलेज से प्लस वन प्लस टू किया है। फिर मैं हैदराबाद से मैंने इंजीनियरिंग किया है उस्मानिया यूनिवर्सिटी से। मुख्य रूप से शुरुआत से ही भी मैं एक अच्छा स्टूडेंट था, तो कहीं ये दिमाग में बैठ गया था कि एक अच्छा स्टूडेंट होने के नाते हमें आगे चलकर कौन सा करियर अपनाना चाहिए। तो उस दौरान जब दसवीं में था उस समय आ, आ, ये हमारे समीपस्थ गांव को जो है हमारे स्कूल ने गोद लिया था। वहाँ पे हम प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम चलाते थे। वहाँ के तत्कालीन समय के जो कलेक्टर थे करीमनगर ज़िले के, उन्होंने इस कार्यक्रम को चलाया था और हमने एक साल रोज़ हम हमारे क्लासमेट सब उस गांव में जाके वरिष्ठ वृद्धजनों को, वरिष्ठ जनों को निकाल के ले आके कम्युनिटी हॉल में बिठा के उनको पढ़ाते थे। उस दौरान मुझे इतना अच्छा लगा कि ये सामाजिक कार्यक्रम जो है एक कलेक्टर के द्वारा लिया गया ऐसा कार्यक्रम समाज को कितना लाभ हो रहा है। तो मुझे मेरे दिमाग में वो ये एक बीज डल गया कि मैं भी जब बड़ा हो जाऊंगा मैं भी कलेक्टर बनूंगा। तो वो चीज़ जो है मुझे हमेशा मेरे पीछे लगा रहा और मैं इंजीनियरिंग करते हुए ही मैंने सिविल सर्विसेज की तैयारी की। और ये ज़माना नाइन्टी एट, नाइन्टी एट में मैं इंजीनियरिंग पास आउट हुआ और वही समय था हैदराबाद और पूरा मतलब उस समय वाई टू के ईयर था, ईयर टू थाउजेंड मेन फ्रेम्स का एक समय था जब हैदराबाद में सबसे ज़्यादा सॉफ्टवेयर फील्ड ऐसा पीक लेवल पे बूम पहुंच गया था और हर कोई अमेरिका जाना, हर कोई विदेश जाने का, सॉफ्टवेयर फील्ड में अपना नाम कमा-, कमाने का समय चल रहा था।
बूम।
तो मैंने जो मेरे दसवीं के कक्षा में जो एक बीज पड़ा हुआ था कि नहीं हमें तो आईएएस के लिए जाना है, तो उसी को मैंने आगे बढ़ाया और बड़ा संघर्षशील जीवन रहा निश्चित ही, क्योंकि सामाजिक पृष्ठभूमि और फिर गांव घर से पैसे वैसे भी नहीं मिलते थे, तो ट्यूशन पढ़ाकर मैंने अपने कॉलेज फीस, अपने छोटे भाई और बहन को भी हैदराबाद लेके आया, उनको भी पढ़ाया।
निश्चित ही वो दौर संघर्षशील रहा, परंतु वही दौर हमको बहुत कुछ सिखाया भी कि कैसे अपने आप को जो है संभल के चलना है, जीवन को कैसे आगे बढ़ाना है, और संघर्ष ही जो है अपने को आगे और मोटिवेट करता है कुछ करने के लिए। तो उस दौरान डेफिनेटली जो है आ, मैं मैं मानता हूँ कि बहुत कुछ सीखा है और लकीली गवर्नमेंटल सिस्टम है तो बार बार ये कहता हूँ कि जितने भी लोग सिविल सर्विसेज जैसे कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं के लिए तैयारी करते हैं, सरकारें भी जो है बहुत कुछ कर रहे हैं आपके लिए। फ्री एजुकेशन, आपको फ़ी रीइंबर्समेंट यानी कि आपके फ़ीस वापस देते हैं, आपके ट्यूशन फीस देने से के साथ साथ स्कॉलरशिप्स देना, आपको आपके लिए लाइब्रेरीज़ की सुविधाएँ व्यवस्थित करना, आपके लिए कोचिंग व्यवस्थाएँ करना। जैसे मैं गवर्नमेंट कोचिंग सेंटर से आईएएस की तैयारी मैंने किया है, मैं कहीं प्राइवेट कोचिंग सेंटर में दिल्ली उल्ली इधर कहीं नहीं गया हूँ, हैदराबाद में बैठ के जो गवर्नमेंट स्टडी सर्कल है वहाँ पढ़ाई करके मैंने सिविल सर्विस निकाला। तो हमें ये प्रयास करना चाहिए कि सरकारी व्यवस्था में भी रहते हुए हम कैसे सरकारी फैसिलिटीज़ का उपयोग करते हुए हम कैसे अपने आप को अपने जीवन में जो लक्ष्य तय किया है कैसे पहुँच सकते हैं। तो निश्चित ही मतलब एक तो संघर्ष, अपना प्रयास और लक भी जो है काफ़ी साथ दिया, जिसकी वजह से आईएएस में आ गए हैं।
लक निश्चित तौर से महत्वपूर्ण होता है, लेकिन परिश्रम की ज़्यादा
डेफिनेटली है उसका।
आपका सिलेक्शन सर इसके पहले जो है आईएएस में भी हो चुका था मैकेनिकल इंजीनियरिंग करने के बाद, और उसके बाद मैंने देखा कि आपका गेल में भी हो गया, नालको में भी हो गया, कई जगह सिलेक्शन हो गया, यहाँ तक कि आप का साइंटिस्ट के पद पर भी चयन हुआ था, और उसके बाद फिर आईएएस बने आप। तो एक आपको कभी ऐसा मन में आता है कि साइंटिस्ट ज़्यादा और भी ज़्यादा अच्छा हो सकता था कैरियर?
नहीं, ऐसा तो नहीं है। जी, शुरुआत से मन में यही था कि सिविल सर्विसेज में आना है, परंतु क्योंकि जो सामाजिक पृष्ठभूमि है, आर्थिक स्थितियाँ जैसे रही हैं, उसमें इम्पॉर्टेंट ये था कि कोई जॉब पहले चयन हो जाए, क्योंकि जब चयन जॉब में आएंगे तो फिर हमको कुछ वेतन मिलता रहेगा, तो हमारे हमारे लिए थोड़ा आसान हो जाएगा सिविल सर्विसेज की तैयारी करने के लिए। तो उसी दौरान मैंने इंजीनियरिंग सर्विसेज दिया, 98 पास आउट होते ही इमीडिएटली दिया, तो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सिलेक्शन हो गया। फिर बहुत सारे पब्लिक सेक्टर एग्जाम्स के लिए मैंने दिया, तो सब में सिलेक्शन हो गया। फिर मैं क्योंकि यूनिवर्सिटी टॉपर था इंजीनियरिंग का, तो साइंटिस्ट पोस्ट के लिए भी अप्लाई करता तो वो इंटरव्यू के लिए तुरंत बुलाते थे, तो फिर उसमें भी सिलेक्शन हो गया। परंतु अंतिम लक्ष्य तो सिविल सर्विसेज में आना ही था, तो इसलिए मतलब मैं मानता हूँ कि डेफिनेटली ये सिलेक्शन अच्छा रहा और मैं अपने सर्विस में रहते हुए कुछ करने का प्रयास किया है और काफ़ी कुछ चीज़ों में सफलताएं भी पाई हैं।
निश्चित तौर से आप Madhya Pradesh में कई जिलों में कलेक्टर रहे हैं और ग्वालियर, Indore जैसे महत्वपूर्ण ज़िले भी रहे हैं शामिल, सिंगरौली में भी रहे हैं आप। आप जो आपने सपना दसवीं कक्षा में देखा था एक कलेक्टर के रूप में, कलेक्टर बनने के बाद का, वो कितना चरितार्थ हुआ इन जिलों में, किस तरह देख सकते हैं हम?
तो डेफिनेटली देखिए, अभी मैं मैं लगभग दस साल चार जिलों में कलेक्टर रहा हूँ और फिर इसके अलावा मैं Indore म्यूनसिपल कमिश्नर भी रहा हूँ। मैं जो चीज़ें हमने एक कलेक्टर बनने के लिए जो चीज़ें हमने सोचा था कि एक सामाजिक रूप से हम जो परिवर्तन समाज के अंदर जो है सर्विस में रहते हुए ला सकते हैं और मुख्य रूप से शासकीय जो योजनाएँ होते हैं, योजनाएँ बहुत अच्छी योजनाएँ बनती है, उन योजनाओं का जो है वास्तविक रूप से धरातल पर कैसे उनको लाया जाए जिससे कि आम आदमी जो मतलब जो सबसे ज़्यादा इस व्यवस्था से जिनको बेनिफिट मिलना चाहिए, जो हितग्राही है, वो गरीब है, यो वो लोअर मिडिल क्लास का है या मिडिल क्लास का है, वो ये मानता है कि मुझे सरकारी सरकारी व्यवस्था से लाभ मिलना चाहिए। परंतु परंतु जब व्यवस्था का जो है इम्प्लीमेंटेशन स्तर तक जब आते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत बहुत सारी शिथिलताएं हो जाती हैं जिसकी वजह से नहीं कर पाता है। लेकिन मैंने जब कलेक्टर रहते हुए निश्चित ही ये प्रयास किया था कि ज़्यादा से ज़्यादा जैसे लोक कल्याण शिविर लगाना, जन सुनवाई व्यवस्था का बेहतर उपयोग करना, जनता के बीच में गांव-गांव जाकर चौपाल लगाना, रात्रि विश्राम करना, इस तरह के बहुत सारे चीज़ें करते हुए योजनाओं का सबसे ज़्यादा बेहतर क्रियान्वयन कैसा हो सकता है उसमें प्रयास किया है। और मुझे डेफिनेटली जिस जो दसवीं में जो सपना मैंने देखा कि मैं कलेक्टर बनूंगा, वो डेफिनेटली मैंने दस साल कलेक्टर कर रहते हुए काफ़ी कुछ काम किया है।
आपने कहा Indore में म्यूनिसिपल कमिश्नर भी रहे हैं और एक जो हम देखते हैं कहीं ना कहीं जो Indore पूरे देश में अपना परचम फहरा रहा है स्वच्छता में नंबर वन लगातार रहते हुए, उसको लेकर भी आप से शुरुआत होती है कहीं ना कहीं, किस तरह के प्रयास करने पड़े थे जो आज चरिता फलीभूत हो रहे हैं?
Indore स्वच्छता का जो कार्यक्रम है अपने आप में मैं मानता हूँ कि दुनिया के लिए मिसाल बन गया है। न केवल Madhya Pradesh या इस देश में नहीं, दुनिया के लिए मिसाल बन गया है कि एक, एक सिटी अगर वहाँ की जनता, वहाँ के जनप्रतिनिधि, वहाँ के अधिकारी कर्मचारी, वहाँ की मीडिया, वहाँ के जितने भी प्रबुद्धजन हैं, सब मिलकर अगर एक एक समिष्टि समिष्टिकृत एक प्रयास करेंगे तो क्या कर सकते हैं, ये उसका उदाहरण है। तो मैं Indore कलेक्टर था तो हमने सबसे पहले ग्रामीण क्षेत्र में ओडीएफ ओपन डेफिकेशन फ्री करने का प्रयास किया और हम लोग बहुत अच्छा सफल हुए। सुबह चार चार बजे उठकर मीडिया के साथ में हम गांव में घूमते थे और फिर वो एक केवल आठ महीने में Indore ग्रामीण क्षेत्र, जो जिला पंचायत क्षेत्र है, वो पूरे देश में दूसरे नंबर का जिला बना, जो खुले में शौच मुक्त जिला बन गया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसके बाद फिर नगर निगम Indore, जो अभी कलेक्टर Indore हैं, वो उस समय नगर निगम कमिश्नर थे मनीष सिंह, उनके साथ मिलकर फिर मालिनी गौड़ मैम मैडम जो मेयर थी, उनके साथ मिलकर फिर बैठक की है कि उसी समय पच्चीसवां नंबर आया था Indore रैंकिंग्स में। तो हम लोगों ने मिलकर ये सोचा कि क्यों ना हम एक नंबर पे सिटी को लाएं। तो ऐसा कुछ उस समय प्रयास हुए थे और सबसे ज़्यादा नगर निगम ने इसमें बहुत मेहनत किया। और एक साल के अंदर वो जो मैंने जैसे बताया ना कि इसमें सबका सम्मिलित और सबका सबको ये सबने मिलकर इस शहर को एक नंबर बनाया और इसी की वजह से आज भी जो है चार साल के बाद आज भी वो एक नंबर पर है। तो इसमें मैं मानता हूँ कि हम सबको अधिकारी वर्ग जो है उनको ये एहसास कराना है कि ये जो कार्यक्रम है ये जनता के लिए है, ये अपने लिए खुद के लिए है, ऐसा नहीं कि ये किसी और के लिए है। तो स्वच्छता वाला जो एक वातावरण है वो इसी इसी के अंतर्गत बना और इसलिए आज भी वो कायम है और एक नंबर पर शहर है।
आप एक सोशल मीडिया फ्रेंडली एक आईएएस ऑफिसर के रूप में भी जाने जाते हैं। ग्वालियर में आपने कलेक्टर रहते हुए एक जन सुनवाई भी जो है फेसबुक पर शुरू कर दी थी। इस तरह के और किस किस तरह के प्रयास आपने किए जो आप समझते हैं कि बहुत उपयोगी साबित हुए हैं?
देखिए, हम हमें प्रशासन, जो प्रशासन चलाने वाले हैं, हमें ये मानना होगा, ये समझना हो कि समय के साथ बदलना बहुत ज़रूरी है, समय के साथ परिवर्तन बहुत ज़रूरी है। समय के साथ इसमें जैसे हम देखते हैं कि आज सबसे ज़्यादा हमारे पॉपुलेशन पिरामिड में युवा वर्ग है, उनकी आकांक्षाएं क्या हैं, उनकी क्या अपेक्षाएं हैं प्रशासन से और सरकार से, तो उसके हिसाब से हमको सोचना चाहिए। जैसे सोशल मीडिया का उपयोग जन सामान्य के समस्याओं के समाधान के लिए जो हमने एक प्रयास किया, तो ये उसी के बदौलत है। आज सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया में आम आदमी उधर उपलब्ध है, तो प्रशासन को भी वहाँ पहुँचना चाहिए जहाँ पे आम आदमी खड़ा है, अपने अपनी अपनी पीड़ा बता रहा है। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के जो है समसामयिक अगर हम समाधान ढूंढने का प्रयास करेंगे बहुत सारे विषयों में, तो निश्चित ही मैं, मैं मतलब काम की दृष्टि से अगर देखा जाए तो हमने ग्वालियर में ला, हमारी लाडली करके एक प्रयोग किया, जो सोनोग्राफी मशीन के ऊपर एक डिवाइस लगाकर कौन भ्रूण हत्याओं को करवा रहा है, लिंग परीक्षण कौन कर रहा है, उसको ढूंढने का प्रयास किया, वो भी सफलीकृत रहा। जो विकलांग व्यक्तियों के लिए एक बैरियर फ्री एनवायरनमेंट तैयार करने का प्रयास था, वो भी काफ़ी सफल रहा।
ये ये तमाम चीज़ें जो है हम समाज में जो समस्याएं हैं उसका समाधान ढूंढने की दृष्टि से अगर प्रयास करते हैं तो डेफिनेटली वो सक्सेसफुल होते हैं।
सोशल मीडिया फ्रेंडली की बात हो रही है सर और आपके जो प्रयोगों की बात हो रही है, तो आपने सीपीआर रहते हुए भी निश्चित तौर से उसको एक बृहद रूप भी दिया और मुझे लगता है वो कहीं ना कहीं Madhya Pradesh सरकार और मुख्यमंत्री कार्यालय तक भी उसको पहुंचाया। इसको किस तरह आगे बढ़ाया आपने?
जैसे मैंने बताया कि जब मैंने सीपीआर ज्वाइन किया था, हमारा जो जनसंपर्क में प्रिंट मीडिया के लिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए, डिजिटल डिजिटल मीडिया के लिए कुछ हद तक कुछ हमारे सेक्शंस हैं और परंपरागत रूप से News और ये तमाम कवरेज और ये तमाम चीज़ें जो है उसी इर्द गिर्द घूम घूमते रहे हैं। परंतु कालांतर में जैसे मैंने बताया कि सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा स्वरूप ले लिया था और आम आदमी ये चाहता है कि हमारे जो हमारे जो डिपार्टमेंट्स हैं, हमारे जो मंत्रीगण हैं, हमारे जो अधिकारीगण हैं, वो सोशल मीडिया में उपलब्ध रहें। तो इसलिए हमने मार्च 2018 में एक social media wing separately create किया मध्य जनसंपर्क विभाग में और फिर उसको उसको अमलीजाम पहनाया, वहाँ पे नए युवा अधिकारियों को लेके आए और फिर एक कंसल्टेंट को भी नियुक्त किया और इस तरह से उसको सोशल मीडिया पूरा सभी डिपार्टमेंट्स, सभी डिविजनल हेडक्वार्टर्स, सभी कलेक्टर्स से लेकर सीएमओ कार्यालय, चीफ मिनिस्टर ऑफिस, इन सबको मिलकर जो है सोशल मीडिया का Facebook, Twitter, Instagram, YouTube channel ये पूरा एस्टैब्लिश किया, जो कालांतर में अब जाकर तीन साल में एक अच्छा स्वरूप लिया है और उसके बदौलत जो है आम जनता को अपने शासन के योजनाएं, शासन के जितने भी कार्यकलाप हैं, जितने भी गतिविधियां हैं, वो तमाम चीज़ें जनता तक पहुंचना और जनता का फीडबैक भी जो है वो उसी सोशल मीडिया के माध्यम से आ जाता है। तो जैसे मैंने बताया कि ये समय के साथ जो है व्यवस्थाओं व्यवस्थाएं बदलना चाहिए, समय के साथ में नई व्यवस्थाएं निर्मित होना चाहिए जो आम जनता को के लिए आसान हो।
सर, आपको 2017 में देश के 10 मोस्ट इंस्पिरेशनल आईएएस ऑफिसर्स में चुना गया था, क्या किस तरह देखते हैं और क्या उसकी पृष्ठभूमि थी?
नहीं, मैं ऐसा, वो तो किसी इंडिपेंडेंट एजेंसी ने अपने स्तर से, द बेटर इंडिया ने अपने स्तर से किया है, हमने ऐसा कोई प्रयास नहीं किया था। हमको अपने काम करते रहना चाहिए। जो संस्थाएं हैं वो इंडिपेंडेंट एजेंसीज अपने स्तर से इस तरह के उपलब्धियां देते हैं, डेफिनेटली अच्छा लगता है।
आप जो है एक अच्छे प्रशासनिक अफसर तो हैं निश्चित तौर से, उसके साथ साथ लेखक और गीतकार भी हैं। अगर पहले आप गीतकार की बात करें तो ये सिलसिला कब शुरू हुआ, किस तरह शुरू हुआ?
नहीं, वो जो हम Indore में स्वच्छ भारत मिशन का काम कर रहे थे उस समय उस समय हमारे टीम के साथ बैठकर हम जब सोच रहे थे कि क्या करना चाहिए, कौन सा ऐसा चीज़ है जो जनता के बीच में एक एक मतलब एक एंथम जैसा बन जाएगा, एक ऐसा गीत हो जो हर कोई आदमी गुनगुनाना चाहिए और हर किसी को लगना चाहिए कि ये हमारे लिए है। तो उस समय हमारी टीम के साथ जब बात कर रहे थे, उस समय ये उभर के आया कि हमें सुबह जो कचरा उठाने के लिए जो वाहन जाता है उसके उसके लिए गाना होना चाहिए। तो उसी सिलसिले में हम लोगों ने ये गाना तैयार किया। हमारे साथ में ऋषिकेश पांडे बहुत अच्छा कलाकार है, उसने बेसिकली बहुत सारे चीज़ें लिखी थी, हमने तो उसमें एडिशन एडिशंस ही किए थे। तो वहाँ से शुरू हुआ है बहुत सारे चीज़ों के लिए कॉन्सेप्ट देना और लिरिक्स में जो है सही वर्ड्स का उपयोग क्या होना चाहिए जिससे कि एक्चुअली जनता को शासकीय योजनाओं का बेहतर, जैसे मैंने बताया कि शासकीय योजनाओं को कैसे उस हितग्राही तक हमें पहुंचना चाहिए, तो ये ऑडियो विजुअल भी एक माध्यम है। तो उसी के सिलसिले में हम लोगों ने कुछ प्रयास किए हैं जो सफल हो पाए।
लगातार आपने बेटियों को लेकर भी गीत लिखे, क्या आपको मतलब जो गीत लिखते हैं आप तो क्या मन में रहता है, किस तरह मतलब गीत तैयार हो जाते हैं और वो पब्लिक के बीच भी पहुंच जाते हैं? कौन कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स रहे हैं जहां?
बेसिकली हमने कहा जो भी है शासकीय योजनाओं के लिए है, योजनाओं का बेहतर क्रियान्वयन से संबंधित ही है। जो बेटियां वो तो सब्जेक्ट है, पुस्तक से ताल्लुकात रखता है।
सर आपकी एक अंतिम पुस्तक जो अभी आई है, लेटेस्ट आई है, the great tale of Hinduism, ये किस तरह, क्या इसके माध्यम से एक संदेश देना चाहा आपने? हालांकि कई बार ये विवादों में भी इसको लिया गया कि जैसे हिंदुत्व को ही खाली दिखाया जा रहा हो, क्या आप किस तरह देखते हैं?
नहीं, बेसिकली क्या है, देखिए हमारा जो जीवन शैली है, एक सनातन धर्म वाली जीवन शैली है, तो हम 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 उठने से लेकर रात में सोने तक के लिए जो भी कार्यक्रम हम करते हैं, हमारे अंदर जो है वो सनातन धर्म के कई सारे एलिमेंट्स गुजरते हैं, निकलते हैं। तो सनातन धर्म जो है हमारे जीवन पद्धति में, अभी कोरोना ने अभी आके हमको फिर से एक बार सिखाया कि वापस जो है उसी उसी सनातन धर्म के गतिविधियों पे वापस जाइए। कौन से, जैसे आपको इम्यूनिटी बढ़ाना है तो आप योगा करिए, आप आयुर्वेद पे वापस चले जाएं, तो ये सनातन धर्म ही है और क्या है। तो ये हमारा जीवन शैली है, जीवन पद्धति है। तो उसी चीज़ों को हमने एलिमेंट्स को इसमें डाला है कि, और मुख्य रूप से जो युवा वर्ग है, युवा वर्ग को पुनः अपने ओरिजिन्स की ओर खींचने का, मतलब अपने रूट्स की ओर ले जाने के लिए हमने छोटे-छोटे स्टोरीज़ के माध्यम से उसमें बताया है कि कैसे सनातन धर्म हमारे अंदर जीवंत है और जीवंत रहेगा।
सनातन धर्म की बात करें, एक आप जो है एक और बहुत महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं पूरे प्रशासनिक सेवा के साथ साथ और लेखक गीतकार के अलावा भी लोग नौ युवाओं को आईएएस बनने के लिए किस तरह इंस्पायर किया जा सकता है, किस तरह उनकी मदद की जा सकती है, ये प्लेटफॉर्म किस तरह आपके आगे बढ़ रहा है?
ये एक्चुअली काफ़ी लंबे समय से मैं करते आया हूँ, क्योंकि जहाँ से जिस सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि से मैं निकला हूँ, तो मैं यही मानता हूँ कि जब आप हम कुछ बन जाते तो हमको वापस सोसाइटी के लिए देना चाहिए। तो उसी तारतम्य में जब मैं अपना गांव जाता हूँ, अपने ज़िले में वापस जाता हूँ, उस समय ख़ास तौर पर मैं कई सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में क्लासेस लेता हूँ, मोटिवेशनल क्लासेस, लीडरशिप लीडरशिप के ऊपर काफ़ी चीज़ों के बारे में मैं बात करता हूँ। अपने प्रशासन अकादमी में मुझे लगातार बुलाया जाता है, नए जो ऑफिसर्स का जो चयन होता है उनके उनको भी जो है बहुत सारे विषयों पे मैं पढ़ाता हूँ। तो कालांतर में क्योंकि मेरे जो सोशल मीडिया में उपलब्ध रहता हूँ तो कई सारे ऑर्गेनाइजेशंस मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें मोटिवेशनल और लीडरशिप रिलेटेड इश्यूज़ पे बात करें। तो उसी तारतम्य में मैं बहुत कुछ लोगों, बहुत सारे लोगों को मोटिवेट करता हूँ और कई लोग सोशल मीडिया के माध्यम से हेल्प मांगते हैं, मार्गदर्शन मांगते हैं, सिविल सर्विसेज हो, अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हो, या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के दौरान जो है जो जो एक मानसिक स्थिति रहती है उससे कैसे उभर कर आना चाहिए, कैसे हमें अपने लक्ष्य प्राप्त करना चाहिए। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन मुझे मुझसे संपर्क करता है और मेरे फ्री टाइम में मैं समय देता हूँ और मैं मानता हूँ कि ये पूरा जो है समाज को वापस देने का सिस्टम है।
तो सैकड़ों परीक्षार्थियों ने इसमें सफलता भी पाई है सर, अच्छी जगह पहुँचे हैं, तो वो उनका किस तरह आपको वो जब थैंक्स करते हैं तो क्या क्या अनुभूति होती है?
नहीं, बहुत अच्छा लगता है कि अल्टीमेटली हमारा जीवन का उद्देश्य क्या है। जीवन का उद्देश्य ही कुछ अच्छा काम करना है और प्रयास करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम प्रेरित करें, उन्हें सही रास्ते पे जाने के लिए हम मार्गदर्शन दें। और ऐसा कुछ होता है और व्यक्ति उसमें सफल होता है तो उससे ज़्यादा आनंद तो कुछ हो ही नहीं सकता।
सर बहुत बहुत धन्यवाद। ACN Bharat के Face Of The Week में आपने खुलकर जो बात की हमसे और हर तरह की सवालों के सीधे सीधे जवाब दिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप जिस तरह से काम कर रहे हैं और जिस तरह से प्रेरणा बन रहे हैं युवाओं के लिए, वो बहुत बहुत धन्यवाद सर।
थैंक यू, बहुत अच्छा लगा, थैंक यू.
ACN Bharat के Face Of The Week कार्यक्रम में आज हमारे साथ बहुत प्रेरणादायी व्यक्तित्व थे, जो लेखक गीतकार होने के साथ साथ भारतीय प्रशासनिक सेवा के माध्यम से समाज को बहुत कुछ दे रहे हैं। अगली बार हम फिर किसी खास शख्सियत के साथ आपसे रूबरू होंगे। नमस्कार।
आप देख रहे हैं ACN Bharat, देश की धड़कन।